Hello student, welcome back on my YouTube VIKASH MATHS ACADEMY। तो स्टूडेंट, आज की वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, एक्सरसाइज जो आपका 3.1 था function का वो कंप्लीट हो गया है, तो उसका जो नेक्स्ट टॉपिक है function का उसे हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। स्टूडेंट Chapter 3 हमने function जो स्टार्ट किया है पढ़ाना, उसमें ही क्या करेंगे, real function के बारे में आज डिस्कशन करने वाले हैं कि real function क्या होता है और रियल वैल्यू function क्या होता है और एग्जाम्पल्स, जो आपके ये तीन टॉपिक है इस वीडियो में हम क्या करेंगे, कवर करेंगे स्टूडेंट। ठीक है, तो वीडियो छोटा तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा स्टूडेंट, कि आपको जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन जाता रहे स्टूडेंट। ठीक है, और previous video देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है या प्लेलिस्ट जाके चेक कर सकते हैं, हमने हर एक वीडियो का प्लेलिस्ट अरेंज करा दिया स्टूडेंट। तो चलिए स्टूडेंट शुरू करते हैं, देखते हैं रियल वैल्यू function क्या होता है और real function क्या होता है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्टूडेंट, इसे ध्यान से देखिएगा। इसी टॉपिक से रिलेटेड जो आपका एक्सरसाइज 3.2 है उसमें कंसेप्ट इसका यूज होने वाला है स्टूडेंट। तो अच्छे तरीके से कंसेप्ट क्लियर रहेगा तो एक्सरसाइज अच्छे तरीके से आप सॉल्व कर लेंगे स्टूडेंट, मेरा भी हेल्प नहीं लेना पड़ेगा आपको। ठीक है, और मैं तो हेल्प करने के लिए है ही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं स्टूडेंट, देखते हैं कि रियल वैल्यू function क्या होता है और real function क्या होता है स्टूडेंट। तो हेडिंग डालिए, पहला हेडिंग जो रहेगा हमारा real function क्या होता है। तो स्टूडेंट देखिए, जो real function क्या होता है इसके बारे में हम क्या करने वाले हैं, बात करने वाले हैं। तो नाम में ही काम है, नाम में ही इसका क्या है, काम है। बोल रहा है कि real function क्या होता है। तो real function वैसे function को हम real function बोलते हैं जिसका डोमेन और कोडोमेन, जिसका डोमेन और कोडोमेन वो क्या हो, सबसेट हो रियल नंबर का। क्या हो, सबसेट हो रियल नंबर के। तो वैसे हम function को क्या बोलते हैं, real function बोलते हैं स्टूडेंट। तो डिफिनेशन लिखेंगे कि a function, a function, a function f having domain and its codomain, codomain is a subset of real number, real number, real number, जैसे हम सबसेट ऑफ रियल नंबर, तो यहाँ पे आर भी लिख सकते हैं, आर को हम रियल नंबर से डिनोट करते हैं स्टूडेंट। ठीक है, तो that function, such function, such function is called real function. क्या बोलेंगे स्टूडेंट, उसे हम real function बोलेंगे। ऐसे function जिसका डोमेन और कोडोमेन दोनों क्या हो, सबसेट हो रियल नंबर का। सबसेट मतलब सिंपली क्या होता है स्टूडेंट, आपने सेट में पढ़ा था, सबसेट मतलब क्या होता है, बेसिकली पार्ट हो, रियल नंबर का एक पार्ट हो, उसका डोमेन और कोडोमेन। तो वैसे function को हम क्या बोलेंगे, real function बोलेंगे। बात समझ में आ गया, बहुत ही सिंपल डिफिनेशन है। A function f having domain and its dom its codomain is a subset of real number, such function is called real function. ठीक है, अच्छे तरीके से आपको डिफिनेशन जो कॉमन लैंग्वेज में मैंने क्या किया, राइट कर दिया, समझ में आ रहा होगा स्टूडेंट। ठीक है, एग्जांपल देखते हैं कि real function का एग्जांपल्स क्या होगा। तो कोई भी मान लीजिए आपका एक एक function है, Set A to set B है, जहां पे function डिफाइन किया स्टूडेंट के f x is equal to क्या है, एक्स स्क्वायर है, f x is equal to x square है। और जो इसका ए जो है, ए जो है वो सेट है, A belongs to 0 1 2 3, और बी जो है आपका, बी बिलोंग्स टू जो है, बी बिलोंग कर रहा है 1 2 5 6 7 10, ठीक है, ये सब बिलोंग कर रहा है, ठीक है, ये सब बिलोंग कर रहा है। और कुछ एलिमेंट ले लीजिए, यहाँ पे क्या ले सकते हैं, 4 9, ये सभी ले लीजिए। तो देखिए स्टूडेंट, इस function को बताएंगे कि ये function जो एफ है वो real function है कि नहीं है, तो क्या करेंगे, ए जो इसका क्या है, इसका ए जो है इसका क्या है, डोमेन है। ए जो क्या बोलते हैं हम, डोमेन बोलते हैं, और इसको क्या बोलते हैं, इस सेट को हम क्या बोलते हैं, कोडोमेन बोलते हैं, ये तो पता ही है आपको, ठीक है। तो देखिए सेट ए जो है आपका, ए चेक करिए कि वो ये जो आपका एक एलिमेंट दिया है, ये, ये जो सेट ए है वो रियल नंबर का पार्ट है कि नहीं है। तो 0 1 2 3, और रियल नंबर में क्या होता है, 0 1 2 3 होता है, होता है कि नहीं है। तो ए जो है आपका पार्ट है रियल नंबर का, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि ए जो है वो क्या है, सबसेट है रियल नंबर का। उसी तरीके से बी, जो आप सेट आपका जो बी दिया है मतलब कोडोमेन है, चेक करिए वो रियल नंबर का पार्ट है कि नहीं है। तो ये भी सब 1 2 3 5 6 ये भी क्या है कि रियल नंबर ही है। तो इसका बी भी जो है आपका मतलब कोडोमेन भी इसका क्या है, रियल नंबर का सबसेट है, है कि नहीं है। तो ए भी सबसेट है रियल नंबर का और बी भी इसका रियल नंबर का सबसेट है। मतलब कहने का मतलब इसका डोमेन भी रियल नंबर का सबसेट है और कोडोमेन भी, भी क्या है, रियल नंबर का सबसेट है। तो ये क्या होगा, ये जो function हमने लिखा है ये कैसा function है, एक real function है। कैसा function है स्टूडेंट, real function है। यही तो बोलता है real function का डेफिनेशन कि उसका डोमेन और उसका कोडोमेन दोनों क्या होना चाहिए, सबसेट होना चाहिए रियल नंबर का। तो हम यहाँ पे लिख देंगे therefore f is a real function. ठीक है, बात समझ में आ गया, समझ में आ गया बात स्टूडेंट। तो एमसीक्यू में पूछ सकता है, ऑप्शन दे देगा और बोलेगा कि ये बताइए function वो real function है कि नहीं है, तो कंसेप्ट क्लियर रहेगा, तो वहाँ से आसानी से आप क्या कर सकते हैं स्टूडेंट, सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं स्टूडेंट। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट टॉपिक हम देखते हैं स्टूडेंट क्या है, रियल वैल्यू function क्या होता है स्टूडेंट। ठीक है, तो देखिए स्टूडेंट रियल वैल्यू function क्या होता है, रियल वैल्यू function का डेफिनेशन क्या होता है उसको समझने से पहले हम अपने कॉमन लैंग्वेज में समझते हैं स्टूडेंट। ठीक है, कि रियल वैल्यू function क्या होता है। नाम पढ़िए, रियल वैल्यू function मतलब ऐसा function, ऐसा function जिसका function का जो वैल्यू है वो क्या है, एक रियल नंबर है। ऐसा function जो function का वैल्यू एक आए वो क्या है, एक रियल नंबर आए या रियल नंबर का सबसेट हो। जब रियल नंबर आएगा तो रियल नंबर का सबसेट हो जाएगा। वैसे function को हम क्या बोलते हैं, रियल वैल्यू function बोलते हैं स्टूडेंट। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे Definition, a function f a to b, मतलब function क्या जा रहा है, ए टू बी जा रहा है, तो ए क्या आपका डोमेन हो गया और कोडोमेन क्या हो गया यहाँ पे बी हो गया। तो जो function की वैल्यू क्या आती है, कोडोमेन में तो आती है, सेट बी में तो आती है। अरे देखिए सेट ए का एलिमेंट क्या होता है, सेट बी में जाकर जुड़ा जाता है, मतलब सेट ए में, इस सेट ए का एलिमेंट में अगर हम function की वैल्यू पुट करते हैं स्टूडेंट, सेट ए के एलिमेंट हम क्या करते हैं, function में पुट करते हैं एक्स की जगह पे, तो जो वैल्यू आती है वो क्या होता है, सेट बी में आती है, सेट बी में जाके कनेक्ट होता है। तो सेट बी क्या है आपका कोडोमेन है, मतलब function की जो वैल्यू आती है वो क्या होती है, कोडोमेन में ही आती है, ठीक है। तो वही बोल रहा है कि सेट बी जो क्या होता है आपका, set B A to B function define है, is called the real value function if, if कब कहलाएगा कि B is a subset of real number, B is a subset of real number, मतलब उसका कोडोमेन क्या होना चाहिए, वो रियल नंबर का सबसेट होना चाहिए, तभी तो function की वैल्यू जो आएगी वो एक रियल नंबर आएगी, कोडोमेन रहेगा तो, क्योंकि कोडोमेन में ही क्या आती है, function की वैल्यू आती है। अरे देखिए यहाँ पे ग्राफ देखिए, ये एक क्या है, ये सेट ए है और ये क्या है, सेट बी है, ये एफ रूल से क्या है, सेट बी से कनेक्ट है, तो ये आपका क्या होता है, ये आपका डोमेन होता है, और ये क्या होता है, कोडोमेन होता है स्टूडेंट, बात समझ में आ रहा है, कोडोमेन होता है। तो हम एक एलिमेंट इसमें क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं। तो ये बोल रहा है कि सेट बी जो क्या होना चाहिए आपका, एक रियल नंबर का सबसेट होना चाहिए, रियल नंबर का क्या होना चाहिए, सबसेट होना चाहिए, रियल नंबर का सबसेट होना चाहिए सेट बी, बात समझ में आ रहा है। तो जब सेट बी जब सबसेट रहेगा रियल नंबर का, तभी तो function की जो वैल्यू आएगी वो एक रियल नंबर आएगी, बात समझ में आ रहा है। तो इसलिए बोलता है कि सेट बी क्या होना चाहिए, सबसेट होना चाहिए रियल नंबर का। तो वैसे function को हम क्या बोलते हैं, रियल वैल्यू function, मतलब function की जो वैल्यू आएगी आपकी वो एक रियल नंबर आएगी, ठीक है स्टूडेंट, बात समझ में आ गया आपको, ठीक है। तो ये आपका रियल वैल्यू function का डिफिनेशन है स्टूडेंट। तो ये रहा आपका रियल वैल्यू function, और हमने real function क्या होता है उसका डिफिनेशन मैंने आपको समझा दिया। अब आते हैं स्टूडेंट एग्जाम्पल्स पे, जो आपका बुक में एग्जाम्पल्स दिया है लाइन बाय लाइन उसको थोड़ा सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो आते हैं एग्जाम्पल नंबर वन क्या हुआ, तो इसको नोट कर लीजिए वीडियो को पोस्ट करके स्टूडेंट, ठीक है। देखिए स्टूडेंट एग्जाम्पल नंबर वन क्या दिया आपका, एग्जाम्पल नंबर वन दिया है कि if f x is equal to three x to the power four minus five x square plus nine, तो find f x minus one find करना है स्टूडेंट, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट पहले हम क्या देखते हैं, पहले हम गिवन देख लेते हैं कि हमें गिवन क्या दिया है। तो गिवन हमें function दिया है कि एफ एक्स इक्वल टू क्या है, three x to the power four minus five x square plus nine, और हमें क्या फाइंड करना है स्टूडेंट, फाइंड करना है f x minus one, f x minus one. तो क्या करिए, एफ यहाँ पे एक्स है ना, यहाँ पे एक्स की जगह पे क्या है, एक्स माइनस वन है स्टूडेंट। तो इस एक्स को हम क्या करेंगे, रिफ्लेक्स कर देंगे, रिप्लेस कर देंगे एक्स माइनस वन से, ठीक है स्टूडेंट। तो हमारा जो आंसर आएगा, जो function, function की जो वैल्यू एक्स माइनस वन की वैल्यू आ जाएगी स्टूडेंट। तो क्या करिए, यहाँ पे इसको हम वैल्यू फाइंड आउट करना है, इसे इक्वेशन वन मान लीजिए, ठीक है। तो क्या करिए आप यहाँ पे लिखेंगे कि by replacing X by x minus one, x minus one, हम एक्स को क्या कर रहे हैं, एक्स माइनस वन से रिप्लेस कर रहे हैं in equation first, in equation first, then we get क्या मिल रहा है हमें वो देखिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जब यहाँ पे हम एक्स माइनस वन पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स माइनस वन आ जाएगा। और जहां जहां एक्स यहाँ पर दिख रहा है ना वहां पे एक्स माइनस वन कर दीजिए, तो थ्री एक्स, एक्स जगह पे एक्स माइनस वन का power four minus five into x minus one का स्क्वायर प्लस नाइन, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए पावर फोर है, इसका तो फॉर्मूला अभी होता नहीं है, तो क्या करिए इसको टू के पावर में ब्रेक करिए, तो ये क्या हो जाएगा स्टूडेंट, ये हो जाएगा एक्स माइनस वन का पावर टू और इसका पावर हम टू लिख सकते हैं कि लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, टू इंटू टू करेगा तो फोर ही आ जाएगा। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसको फॉर्मूला ब्रेक कर दीजिए, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो यहाँ पे ए स्क्वायर मतलब एक्स का स्क्वायर प्लस वन और माइनस टू इंटू एक्स हो जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। ये ब्रेक हो गया और प्लस नाइन ऐसे रख देते हैं। तो देखिए स्टूडेंट यहाँ तक हमने क्या कर दिया, ब्रेक कर दिया। अब इसको क्या करेंगे, आप इसकी वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। बस सिंपली कैलकुलेशन है। यहाँ पे क्या करेंगे, ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगाएंगे, उसके बाद सिन जो बनेगा उसका स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद से कैलकुलेट करेंगे तो जो वैल्यू आएगी स्टूडेंट, जो वैल्यू आ रही है मैं उसको लिख दे रहा हूँ, उसको आप कैलकुलेशन कर दीजिएगा। Three x to the power four minus twelve x to the power three plus thirteen x square minus two x plus seven, ये वैल्यू आएगी। तो ये आपकी क्या हो जाएगी, आंसर हो जाएगी किसकी, एफ एक्स माइनस वन की स्टूडेंट, ठीक है। तो मैं कैलकुलेट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये सब आपकी प्रीवियस क्लास की जो कैलकुलेशन है, तो आप ये कर सकते हैं इजीली स्टूडेंट, ठीक है। तो मैं बस आंसर लिख दिया हूँ, आपका यही आंसर आएगा। आइए देखते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल नंबर टू, क्योंकि बहुत ईजी क्वेश्चन है, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर टू को देखते हैं, तो इसे नोट कर लीजिए। देखिए स्टूडेंट एग्जाम्पल नंबर टू क्या दिया आपका कि if f x is equal to x plus one upon x है तो prove that f x to the cube is equal to f x cube plus three f one upon x. ये हमें क्या करना है, प्रूव करना है स्टूडेंट, ठीक है। तो क्या करिए, पहले जो जो यहाँ पे स्टेटमेंट दिया वो क्या करिए, आप वैल्यू निकाल लीजिए। पहले क्या गिवन हमें क्या दिया है वो देखते हैं स्टूडेंट। हमें एफ एक्स क्या दिया है कि f x is equal to x plus one upon x है, वन अपॉन एक्स है ना। तो क्या करना है हमें, हमें क्या करना है, एफ एक्स की होल क्यूब, मतलब इसकी हमें क्या करनी है, क्यूब निकालनी है। पहली बात यहाँ पे क्या कर रहा है कि एफ ऑफ एक्स क्यूब, हमें एक्स जगह पे एक्स क्यूब पुट करके वो वैल्यू निकाल लेनी है। और जब इसको निकाल लेंगे तो इसको भी निकाल लेंगे और दिखा देंगे कि ये भी इक्वल है और ये इसके इक्वल है, ठीक है। तो यही काम करने वाले हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। तो देखिए पहले हम क्या निकालते हैं स्टूडेंट, पहले हम f, f of x cube ये निकालते हैं, ये वाली वैल्यू निकालते हैं। तो एफ ऑफ एक्स क्यूब का मतलब क्या है कि एक्स जगह पे हमने क्या पुट किया है, एक्स क्यूब पुट किया है। तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, एक्स जगह पे एक्स क्यूब हो जाएगा और plus one upon x cube हो जाएगा। ये बात समझ में आ रहा है, मैंने कुछ नहीं किया है, बस एक्स जगह पे क्या किया है, एक्स क्यूब पुट किया है। एक्स is equal to यहाँ पे लिख देते हैं कि put x is equal to क्या पुट करिए, एक्स क्यूब पुट करिए। तो जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ पे एक्स क्यूब पुट कर दिया है, तो ये हमें वैल्यू मिल गई। इतना बात समझ में आ रहा है स्टूडेंट। अब क्या करिए, एफ एक्स का क्या कह रहा है, होल क्यूब चाहिए, तो हम एफ एक्स का होल क्यूब करेंगे स्टूडेंट। तो पहले हम देखते हैं कि f x is equal to हमें क्या दिया, वो देखते हैं पहले कि f x is equal to क्या दिया, x plus one upon x. दोनों तरफ क्यूब कर दीजिए, तो आप लिख दीजिए by cubing both side, both side क्या करिए, क्यूब करिए। तो क्यूब करेंगे तो क्या आ जाएगा, एफ एक्स का इधर भी होल क्यूब और इधर भी होल क्यूब हो जाएगा, मतलब x plus one upon x का होल क्यूब। बात समझ में आ गया? तो क्या करिए अब, ए है और ये बी है, तो ए प्लस बी का होल क्यूब वाला फॉर्मूला यूज करिए, वही ना करेंगे। तो क्या हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा ए क्यूब मतलब एक्स का क्यूब, और ये क्या हो जाएगा वन अपॉन एक्स क्यूब, मतलब ऐसे आ जाएगा one upon x cube plus three a b होता है, तो x into one upon x हो जाएगा। उसके बाद से ए प्लस बी होता है, होता है ना, ये ए प्लस बी का होल क्यूब वाला फॉर्मूला है। तो यहाँ से एक्स एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा स्टूडेंट, तो क्या बचा आपका x cube plus one upon x cube plus यहाँ पे three x plus one upon x, ये हमें मिला। ठीक है, अब ये हमें क्या मिला, एफ ऑफ एक्स का होल क्यूब, मतलब एफ एक्स का होल क्यूब का हमें ये मिला स्टूडेंट। यहाँ बात समझ में आ रहा है। इसे क्या करिए, इसे इक्वेशन वन मान लेते हैं, इक्वेशन वन मान लेते हैं। यहाँ तक समझ में आया होगा आपको, कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब हमें क्या करना है, इसकी वैल्यू निकाल लिया, इसकी वैल्यू निकाल लिया, हमें f of one by x की वैल्यू निकाल लेनी है। तो f of one by x का मतलब क्या पुट करिए, x is equal to one by x put करिए। इसका कहने का मतलब यही होता है। तो एक्स जगह पे वन अपॉन एक्स पुट किया है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक्स जगह पे वन अपॉन एक्स पुट कर दिया। अब प्लस यहाँ पे क्या कर देंगे, one by one upon x लिखेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, ये पलट जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा one upon x plus x हो जाएगा। यही तो हुआ। ठीक है, f of one upon x की वैल्यू ये आ गई। अब स्टूडेंट क्या करिए, सारी वैल्यू को देखिए, इक्वेशन जो आपका वन में, तो x cube plus one upon x cube ये किसकी वैल्यू है, एफ ऑफ एक्स क्यूब की वैल्यू है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना, लिख सकते हैं स्टूडेंट। और यहाँ पे x plus one upon x ये किसकी वैल्यू है, f of one upon x की वैल्यू है। तो ये सब वैल्यू को क्या करिए, इक्वेशन वन में पुट करिए। तो यहाँ पे पुट करिए, put, put f x of q is equal to x cube plus one upon x cube and f of one upon x is equal to x plus one upon x in equation, in equation one, in equation one. तो इक्वेशन वन में जब पुट करेंगे तो स्टूडेंट एफ ऑफ एक्स का whole cube is equal to क्या आ जाएगा, इसके जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, आप एफ ऑफ एक्स क्यूब लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना।
बात समझ में आ रहा है, ठीक है। और इसके जगह पे हम क्या लिख सकते हैं student, f of one upon x की वैल्यू है, तो क्या हो जाएगा plus three into f of one upon x. बात समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है स्टूडेंट, यहाँ पे आपका ये स्टेटमेंट आपका क्या हुआ, प्रूफ होता है स्टूडेंट। देखिए कैसे प्रूफ किया मैंने, ये आपका क्या होता है स्टूडेंट, प्रूव होता है। तो यहाँ पे लिख देंगे हैंस जो स्टेटमेंट है हमारा वो क्या हो गया, प्रूव्ड हो गया। कुछ नहीं किया है, बस जो जो वैल्यू दिया उसे पुट किया है हमने, क्या किया, फाइंड आउट करके पुट किया और कुछ नहीं किया। तो ये रहा आपका एग्जाम्पल नंबर 2। आई होप कि आपको समझ में आया होगा स्टूडेंट। तभी भी कोई भी डाउट है स्टूडेंट तो क्या करिए, कमेंट करिए, या मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट VIKASH MATHS ACADEMY उस पर जाकर फॉलो करके eight P M, sorry, eight thirty P M से nine thirty, uh, nine P M तक वहाँ पे क्या करता हूँ मैं, लाइव होता हूँ स्टूडेंट, वहाँ पे मुझसे अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं स्टूडेंट, वहाँ से मुझसे, अ, लाइव इंटरेक्ट हो सकते हैं स्टूडेंट, ठीक है। तो वहाँ से कर सकते हैं। और वीडियो अच्छा तो वीडियो को लाइक करिएगा स्टूडेंट, चैनल पर नहीं हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा स्टूडेंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 क्या दिया आपका। देखिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 3 क्या आपका, क्वेश्चन नंबर 3 ये है कि if f x is equal to one upon two x plus one दिया है, जब x not equal to one upon two होना चाहिए, minus one upon two x equal नहीं होना चाहिए, तब ये function क्या है, डिफाइंड है, ठीक है। Then so that f of f x, f of f x मतलब एक्स जगह पे क्या पुट कर दिया आप, एफ एक्स को ही पुट किया, पूरा ये function को ही पुट कर दिया है। हमें दिखाना है कि इज इक्वल टू क्या हो, two x plus one upon two x plus three, provided जब एक्स नॉट इक्वल टू होना चाहिए थ्री बाई टू, मतलब ये function जो डिफाइन होगा जब एक्स नॉट इक्वल टू क्या होगा, थ्री बाई टू होगा तभी। तो हमें क्या करना है, इसे शो करना है स्टूडेंट। तो देखिए स्टूडेंट कुछ नहीं करेंगे, बस क्या कर रहे हैं यहाँ पे देखिए, इस जो हमें प्रूव करना है, अब यहाँ पे एक्स पे क्या पुट किया है पूरा, ये मान लीजिए पूरा एक्स है तो ये क्या पुट किया, पूरा function की वैल्यू पुट कर दिया अब एक्स पे। तो जब यहाँ पे हम पुट करेंगे ना, क्या पुट करेंगे स्टूडेंट, जब हम एक्स जहाँ पे पुट करेंगे वैल्यू ना, तो ये पूरा function की वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पे एक्स जहाँ पे। बात समझ में आ रहा है? तो यही काम करने वाले हैं। तो देखिए स्टूडेंट पहले देखते हैं गिवन हमें क्या दिया है। गिवन दिया है कि f x is equal to one upon two x plus one. ये बात समझ में आ रहा है स्टूडेंट, इतना बात तो समझ में आ रहा है आपको, ठीक है, इतना बात समझ में आ रहा है। तब हमें क्या निकालना है कि f of f x, f of f x is equal to क्या होगा। तो यहाँ पर कहने का मतलब क्या है, ये एक्स की वैल्यू है ना, तो अब एक्स की वैल्यू क्या करिए, जो function आपका ये दिया है ना, तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू पूरी function की वैल्यू पुट करिए, मतलब पूरा पुट करिए। function की वैल्यू क्या है, one upon two x plus one. तब यहाँ पे हो जाएगा स्टूडेंट वन अपॉन टू। अब एक्स यहाँ पे क्या आएगा, ये पूरा function की वैल्यू आएगा। देखिए यहाँ पे एफ एक्स दिया है ना, तो एक्स इज इक्वल टू हम यहाँ पे ये पुट करेंगे, एक्स इक्वल टू क्या पुट करेंगे, one upon two x plus one, ठीक है, प्लस वन हो जाएगा।
बात समझ में आ रहा है ये, ठीक है, इतना बात समझ में आ रहा है। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं स्टूडेंट। देखिए जब सिंप्लीफाई करेंगे स्टूडेंट तो क्या होगा, यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे तो क्या हो जाएगा वन, ऊपर वन रहेगा, ये टू इसमें मल्टीप्लाई करेगा स्टूडेंट, ये क्या हो जाएगा two upon two x plus one और प्लस वन हो जाएगा। ये आपका मेन बाटा है, ठीक है। अब यहाँ से student is equal to one upon, यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो एलसीएम क्या आ जाएगा, ये टू, और एलसीएम लेंगे तो स्टूडेंट आपका आ जाएगा टू तो ऐसे ही रहेगा, ये आपका मेन बाटा है स्टूडेंट, ठीक है, टू तो ऐसे ही रहेगा, और एलसीएम लेंगे, एलसीएम लेंगे तो क्या आ जाएगा टू एक्स प्लस वन, ठीक है। और यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे टू आ जाएगा स्टूडेंट और प्लस यहाँ पे क्या आएगा टू एक्स प्लस वन, मतलब ये क्या हो जाता है एलसीएम होता है तो यहाँ पे वन है तो वन इसको डिवाइड करते इतना ही आएगा, तो इसमें इंटू करेगा तो ये आ गया, ठीक है। ये बच्चों वाला कैलकुलेशन आपको आता होगा, ठीक है। अब क्या होगा स्टूडेंट, ये ये आपका मेन बट्टा है और ऐसे नीचे फ्रैक्शन में होता है तो क्या होता है पलट जाता है, ये नीचे वाला ऊपर चला जाता है और नीचे वाला ऐसे ही रह जाता है, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा two x plus one divided by, इसको थोड़ा सम कर लीजिए तो क्या हो जाएगा टू एक्स थ्री हो जाएगा, तो टू एक्स प्लस थ्री हो जाएगा। इतना बात समझ में आ गया, इतना बात समझ में आ गया। देखिए स्टूडेंट ये आपकी वैल्यू क्या आ गई, इतनी की वैल्यू अब इतने लिख सकते हैं, ठीक है। तो f of f x is equal to क्या हो जाएगा टू एक्स प्लस वन और टू एक्स प्लस थ्री स्टूडेंट। तो देखिए ये function कब डिफाइंड होगा स्टूडेंट, ये function कब डिफाइंड होगा, जब नीचे के वैल्यू क्या हो जीरो ना हो। नीचे जहां जीरो हुआ तो ये पूरा क्या चल जाएगा इन्फिनाइट हो जाएगा, हो जाएगा ना, इन्फिनाइट भेज देगा। तो नीचे एक कंडीशन कुछ होनी चाहिए ना, तो वही कंडीशन अब निकालेंगे। तो स्टूडेंट यहाँ पे क्या कर लेंगे टू एक्स प्लस थ्री, कब किस पॉइंट पे ये जीरो नहीं होगी, एक्स की वैल्यू यहाँ पे क्या पुट करेंगे जीरो नहीं होगी, वो देख लेते हैं किस वैल्यू पे जीरो हो जाएगी, तो उसके नॉट इक्वल टू होगा एक्स की। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा two x plus two x is equal to minus three, तो यहाँ पे एक्स इक्वल टू क्या आ गया माइनस थ्री अपॉन टू। जब जहाँ पे function की वैल्यू एक्स की value minus three upon two हुई स्टूडेंट, तो यहाँ पे पुट करेंगे तो ये पूरा जीरो बना देगा। जब जीरो बना देगा तो क्या हो जाएगा, ये पूरा function not define हो जाएगा स्टूडेंट, इन्फिनिटी चला जाएगा function की वैल्यू, तो वो डिफाइन है नहीं। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, इसीलिए यहाँ पे हम लिखे हैं देयरफॉर, यहाँ पे लिखेंगे कि कामा देके कि x not equal to three upon two. इसके मतलब यही होता है कि x की value minus three upon two नहीं होगी, ठीक है, हेंस प्रूव्ड, ठीक है। ये रहा आपका question number third. I hope कि आपको समझ में आया स्टूडेंट। आइए एक लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो क्वेश्चन नंबर फोर है वो बहुत थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, तो उसको पिकअप करते हैं स्टूडेंट। तो इसको नोट कर लीजिएगा। देखिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर फोर क्या था आपका, क्वेश्चन नंबर फोर ये दिया है कि लेट एफ बी ए कोई function है, f x equal to x minus four दिया है, एंड जी भी कोई एक function है जो g x equal to x square minus four upon x plus four, कब है जब एक्स नॉट इक्वल टू फोर है, तो ये जब जी एक्स की वैल्यू होगी, और एक्स इक्वल टू जब फोर है स्टूडेंट तो क्या आएगा लैम्डा दे रहा है। तो हमें फाइंड करना है, find the value of lambda such that जब f x is equal to क्या हो जी एक्स हो for all value of x, मतलब जब दोनों ये function इक्वल हो, जब सभी वैल्यू ऑफ एक्स के, तब लैम्डा की वैल्यू बताइए क्या होगा स्टूडेंट। तो देखिए स्टूडेंट हमें क्या दिया है कि f x is equal to क्या है आपका X minus x minus four, और कुछ डाटा दिया है क्या इसमें, एक्स माइनस फोर दिया है, ठीक है, कोई बात नहीं है, ठीक है स्टूडेंट, कोई बात नहीं। तो ये हो जाएगा, डाटा कुछ और दिया है, नहीं दिया है, इतना ही डाटा दिया है, ठीक है। F x is equal to क्या है, एक्स माइनस फोर दिया है, और क्या दिया है, और g x is equal to क्या दिया हमें, लेमडा कब होगा, जब x equal to minus four, हमें लेमडा वाली वैल्यू निकालनी है, तो इसीलिए कब लेंगे हम, x equal to minus four को क्या दे रहा है, जी एक्स लेमडा दे रहा है। अब हमें क्वेश्चन में गिवन ये दिया है स्टूडेंट कि f x is equal to क्या है, जी एक्स है, वो क्या है, सभी वैल्यू ऑफ एक्स के लिए, मतलब for all x is equal to minus four. मान लीजिए जब x equal to minus four भी रखेंगे तभी क्या आएगा, f x equal to g x होगा, होगा कि नहीं होगा, तो माइनस थोड़ा फोर पुट करिए, क्योंकि हम x equal to minus four की लेमडा की वैल्यू निकालनी है, तो इसलिए हम माइनस फोर पुट करेंगे। तो f minus four is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक्स जगह पे माइनस फोर आ जाएगा, तो माइनस फोर माइनस फोर ये क्या आ जाएगा, माइनस एट आ जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। और उसी तरीके से g x g minus four equal to क्या दे रहा है, लेमडा दे रहा है, और बोल रहा है कि आपका function क्या है, ये दोनों इक्वल हैं, f x equal to g x है स्टूडेंट। तो जब यहाँ पे होगा f minus four is equal to g minus four, तो एफ माइनस फोर की वैल्यू क्या आ रही है, माइनस एट आ रही है, और जी माइनस फोर की वैल्यू क्या दे रहा है, लेमडा दे रहा है, तो लेमडा की वैल्यू क्या आ गई, माइनस एट आ गई। समझ में आया, समझ में आया आपको, लेमडा की वैल्यू क्या आ गई, माइनस एट आ गई। तो ये रहा आपका question number four student. I hope कि आपको सारे क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे स्टूडेंट। ये जो है ना, जो भी मैं क्वेश्चन पिकअप किया स्टूडेंट, आपका जो एग्जांपल्स दिया है real function के नीचे, वही सब एग्जांपल मैं सॉल्व कराया स्टूडेंट, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में क्या करूंगा, एक्सरसाइज 3.2 सॉल्व कराऊंगा स्टूडेंट। तो वीडियो चलो तो वीडियो को लाइक करिएगा स्टूडेंट, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा। इस वीडियो का लाइक का टारगेट है स्टूडेंट के फिफ्टी प्लस लाइक है, ठीक है। आई होप कि मेरे टारगेट को आप अचीव करेंगे स्टूडेंट, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय Bharat, have a nice day.